gram panchayat ki sanrachana. कम से कम एक हजार की आबादी पर एक ग्राम पंचायत के गठन का प्रावधान किया गया है। ग्राम पंचायत में एक हजार की आबादी के मान से कम से कम दस वार्ड एवं अधिक आबादी पर अधिक से अधिक बीस वार्ड के गठन का प्रावधान है। ग्राम पंचायत के सरपंच का निर्वाचन सीधे जनता द्वारा किए जाने का प्रावधान किया गया है। उप सरपंच का निर्वाचन भी जनता द्वारा सीधा किया जाता है। पंचों का भी निर्वाचन सीधे जनता द्वारा किए जाने का प्रावधान किया गया है। सरपंच एवं उप सरपंच के निर्वाचन के पश्चात एक माह की अवधि में ग्राम पंचायत के प्रथम सम्मेलन का आयोजन किया जाता है। इस सम्मेलन की तिथि से आगामी पाँच वर्षों के लिए ग्राम पंचायत की अवधि गिनी जाती है। ग्राम पंचायत के सामान्य निर्वाचन के पश्चात किन्हीं कारणों से रिक्त हुए पदों का निर्वाचन राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा प्रति छह माह की अवधि में कराया जाता है। किंतु ग्राम पंचायत के समय का साढ़े चार वर्ष का समय समाप्त होने पर ग्राम पंचायत में रिक्त हुए स्थान के लिए उप निर्वाचन नहीं किया जाता है। ग्राम पंचायत के सरपंच, उप सरपंच के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव उसके निर्वाचन की ढाई वर्ष की अवधि में नहीं लाया जा सकता है और ढाई वर्ष की अवधि के पश्चात अविश्वास प्रस्ताव लाया जा सकता है। और छह माह बचा हुआ अवधि में भी नहीं लाया जा सकता। ग्राम पंचायत में तीन स्थायी समितियों का गठन का प्रावधान है। ग्राम पंचायत के कार्य संचालन की व्यवस्था सरपंच के अलावा ग्राम सचिव तथा ग्राम रोजगार सहायक नियुक्त किए जाते हैं और।